आदाब पलपल यूज के प्राइम टाइम में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ नदीर मंख्रम पर की शुरुवात करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी अपील करना चाहता हूं अगर ये वीडियो आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो यूट्यूब पर हमारे चैनल को जल से जल सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वारे नए वीडियो की अपडेट आपको लगातार मिलती रहे और अगर ये वीडियो आप फेस्बुक पर देख रहे हैं तो फेस्ब कि कि मालिक अचानक गायब हो गए हैं जिसको ले करके अब सुर्क्यों का बाजार गरम होने लगा है और इसमें इसलिए भी जादा चर्चा का विश्य बना हुआ है कि मुस्लमानों के पैसे इसलामिक बैंकिंग के नाम पर रखे गए तो चलिए आखिरकार जान लेते हैं कि पूरा मामदा क्या है बैंगलॉर में लेडी करजियन रोड पर इस्तित आईयमें गोल्ड के कारले के सामने फुटपार पर पचास साल के अंसार पाशा और बुरका पहने उनकी पतनी हताश खड़े हैं आई मॉनेटरी एडवाइजर या आईयमें कमपनी बंद है और निवेशकों को उनके पैसे लौटाइम नहीं जा रहे हैं पाशा परिवार का साड़े साथ लाग रुपे अभी इस कमपनी में रुका हुआ है और कमपनी ने कुछ दिनों से अपना कारले बंद कर दिया है पाशा कमपनी के उन आठ हजार निवेशकों में से एक हैं जिनों ने पिछले 48 घंटों में पुलिस के पास धोकाधड़ी की शिकायत दर्ज कर आई है पुलिस में दायर इन शिकायतों से शुरुवाती अनुमान यही लगाया जा रहा है कि ये करीब 500 करोड रुपे का घुटाला हो सकता है सिटी मार्केट इलाके में नारेल का कारुबार करने वाले पाशा ने पिछले 3 सालों में कमपनी के हलाला वैंकिंग इसकीन के तहर्ट आई हमें गुल्ड में 10 लाक रुपे का निवेश किया था पाशा ने बताया कि हमें प्रती लाक धाई से तीन हजार रुपे हर महीने मिलते थे लेकिन पिछले कुछ महीने से हमें एक हजार रुपे प्रती महा मिलने रखा हमें बताया गया कि इसमें उतार चड़ाव होता रहेगा पाश वहीने पहले उन्होंने अपने निजी खर्च के लिए डाई लाक रुपे निकाले जब व्याज एक परतीशर भी नीचे आ गया तो उन्होंने अपने बाकी निवेश की चिंता होने लगी चिंतित पाशा कहते हैं मैंने अपना पैसा निकालना चाहा लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया आईये में ग्रूप के एक मात्र मालिक महम्मत मनसूर खान है जो अचाना गायब हो गए हैं और दो दिन पहले एक आउडियो क्लिप वाइरल हुई जिसमें कतित रूप से उनकी आवास है इसमें उन्होंने आत्महत्या करने की धंकी दिये पिछले कुछ महीनों से एक प्रतीशत बयाज मिलना भी बंद होना और आउडियो क्लिप के वाइरल होने के बाद हजारों निवेशक आईयमे गोल्ड के कारले के सामने एकठा हो गए रमजान के चार दिन बार भी जब आईयमे कारले नहीं खुला तो निवेशकों में बेचैनी चावे पाशा के अनुसार हमने अपने पूरे दस्तावेजों के साथ पुलिस में शिकायत की पाशा की तरह ही सेद रफीक ने केवल एक लाख रुपे जमा कराया था वो कहते हैं मुझे 20,000 रुपे वापस मिल गए लेकिन मैं शिकायत करने जा रहा हूँ हमें छोटों कारेबारी हैं जिन्होंने यहां अपना पैसा लगाया है हमें ये कम से कम अपना मूल धन तो वापस मिलना चाहिए उनसे कुछ ही दूरी पर खड़ी भारती मनोहर अपने बैक में पुरे दस्तावेश लेकर आई है उन्होंने अपनी बेटी की शादी के इसकीम में और अपने बेटे बेटी की पढ़ाई के लिए एक अन्य इसकीम में निवेश किया था रफीक की ही तरह तीन लाग के निवेश पर उन्हें पढ़ाई इसकीम के तहर 2017 में 80,000 और 70,000 रुपे मिले वो कहती हैं स्कूल में प्रवेश फ्रक्रिया शुरू होने से पहले हमें ये राशी मिली हमने बच्चों को अच्छे स्कूल में डाला Islamic banking में भारती की रूची इसलिए हुई क्योंकि उनके पती मुस्लिम है उन्हें अचानक पता चला कि उन्हें पैसे मिलने बंद हो गए है उनके अनुसार जब मैं पैसे निकालने आई तो आईए मैं गोर्ड के करमचारी ने बताया कि चिंता की कोई बात नहीं है उन्होंने कहा कि जैसे ही चुनाव खत्म होंगे सब ठीक हो जाएगा इसलिए मैंने पैसे नहीं निकाले और जब आडियो क्लिप वाइरल हुई तो वो उस भीड में शामिल हो गई जो पुलिस में शिकायत करने के लिए पास की ही एक इमारत में कतार लगाये हुए थी बैंगलूर इस्ट में एडिशनल कमिशनर आफ पुलिस सिमंत कुमार सिंग ने बताया कि लोग चिंतित हैं और उन में आकरोश है इसलिए हमने महसूस किया कि एक ही जगह पर शिकायत करने की सुविधा दी जाए हमने सोंबार की रात तीन बजे सुभे तक लोगों की शिकायते ली मंगलवार की शांग तक हमें साथ से आठ हजार शिकायते मिली है ये चीट्फन कमपनी बुनिया धाचा, गोल्ड, फिक्स, डिपॉजिट, रियल इस्टेट आदी में अपने पैसे लगाती थी पुलिस ने बताया कि कमपनी एक तशक से ज़्यादा समय से इस शेहर में कारोबार कर रही है लेकिन इसके खिलाफ पहले एक पी शिकायत दर्ज नहीं की गई थी इसलामिक बैंकिंग के उसूलों पर चलने वाली इस कमपनी के बाकी निदेशकों को भी पता नहीं है कि 45 साल के मनसूर खान के पास कितनी संपती है सिमित कुमार का कहना है कि निदेशकों ने बताया कि सारा काम अकेले मनसूर खान खुद देखते थे मनसूर खान ने शहर के पोलिस कमिशनर को संबोदित अपने आडियो क्लिप में दावा किया है कि अधिकारियों और शिवाजी नगर MLA की ओर से उसे परिशान किया जा रहा है इसलिए वो आत्म हत्या कर लेंगे खान ने उन पर लोगसभाद चुनाव लड़ने के लिए 400 करोड रुपे मांगने का आरोप लगाया है क्योंकि कथित तोर पर उन्हें कॉंग्रेस पार्टी से टिकट मिलना तै था शिवाजी नगर के विधायक रोशन बे तब सुर्खियों में आये थे जब एक्सिट पोल के तुरंद बाद ही उन्होंने करनाटा के कॉंग्रेसी नेताओं और पार्टी के जर्मिल सेकेर्टरी केसी वेडू गवपाल पर निशाना साधा था हाला कि बेग ने अपने उपर लगे आरोपों का खंडन किया और कहा कि IMA ग्रुप को वो इसलिए जानते हैं क्योंकि उसने उनके छेत्र में एक स्कूल खोला था जहां भारी संख्या में छात्र पढ़ने आते थे सिंग का कहना है कि वो सभी शिकायतों को दर्ज कर रहे हैं हम ग्रुप की सारी संपत्ती का आकलन कर रहे हैं ताकि उन्हें सील किया जा सके और कोड से इसे बेशने की अनुमती लेकर लोगों के पैसे लौटाए जा सकेंगे पुलिस को संदे है कि मनसूर खान खाडी या मध्यपरदेश देशों में फरार हो चुके हैं लेकिन पुलिस को पूरी उमीद है कि वो उन्हें पकड़ लेगी इस बीच मुक्यमंत्री एचडी कुमार स्वामी ने टुट कर इस पूरे मामले की जाज के लिए एक स्पेशल इन्वेस्टिकेशन टीम गढ़ित करने की बात कही है आपको बता दें कि कुछ लोगों का ये भी कहना है कि भरष्ट, राजनेताओं और नौकरशाहों ने आडियो क्लिप में कतित तौर पर शहर के पुलिस अभियुक्त को संबोधित किया खान ने कॉंग्रिस के वरिशनेता और शिवाजी नवर के विधायक आर रोशन बेग को उनके द्वारान लिये गए 400 करोड रुपे वापस करने से इंकार कर दिया था और उनके जीवन के लिए खत्रा था पुलिस को अभी तक ये पता नहीं चल पाया है कि क्या खान ने वास्ता में अपना जीवन समाप्त कर लिया है और संस्थापक मालिक और उसके परिवार के सदर्सियों की तलाश तेज कर दी गई है वाटसपर आडियो क्लिप को व्यापक रूप से प्रसारित किया गया था और सैक्डो निवेशकों ने शिवाजी नगर में आईयमे शोरूम पर हमला करने की खोशिश की थी हाला कि अतिरिक्त पुलिस कर्मियों को तैनात किया गया और इस्तिती को नियंतर में लाया गया है इस्लामिक बैंकिंग और हलाला इंवेस्टिमेंट फर्म आईयमे ने 2006 में लांच किये गए इंवेस्टर से पूछा कि हम अपना पैसा वापस कब लेंगे इसके ऑप्रेशन पुणजी स्कीम में बदलने जाने से पहले प्रती माँ 14 प्रतीशत से 18 प्रतीशत तर रिटर का वादा किया था कंपनी ने जनता से निवेश में 2000 करोड रुपे से अधिक एक्तर किये थे जिसमें ज्यादा तर मुस्लिम समुदाय के सदस्य थे शिवाजी नगर में आईयमे समु के कारले के बाहर सैट्डो निवेशकों ने एक दिन बार खान की आडियो क्लिप मुहमत खानित एहमत के वाणिजिक स्ट्रीट जिसमें खान ने उन्हें डेर करोड रुपे की धुकाधड़ी की इस बीच बेग जो एक समारों में भाग लेने के लिए नई दिल्ली में थे तो उन्होंने पताया कि उनका फन के साथ कोई वित्य वहवार नहीं है और ये क्लिप कॉंग्रेस में उनके विरोधियों द्वारा बदनाम करने के लिए रची गई साजिश थी बेग ने कहा मुझे लगता है कि आडियो क्लिप की सत्यता पर संदे है क्योंकि ये दूसरी बार है कि मेरा नाम IMA के वित्य लिंदेन से जोड़ा जा रहा है बेक ने कहा कि एक जूट को WhatsApp पर एक संदेश में कहा गया था कि मैं IMA में किये गए निवेशों के लिए गैरेंटी देता हूँ और मैं रिटन सुरक्षित करूँगा बेक ने कहा कि वे साइबर पुलिस में मामला धर्ज कराएंगे शिवाजी नगर विधायक ने IMA प्रबंदन द्वारा कतित तौर पर लगाए गए एक WhatsApp संदेश को भी साजा किया जिसमें कहा गया था कि IMA के प्रबंदन दिन रात कड़ी मेहनत कर रहे हैं ताकि ये सुनिश्चित हो सके कि अब से एक सब्ता में IMA लेन देन वापस पट्री पर आ जाए हम आशावादी और अश्वस्त हैं कि ये अस्ताई अस्तिर्ता एक सब्ता के समय में खत्म हो जाएगा और व्यापार हमेशा की तरह खिल जाएगा इसके अलावा हम IMA समू से जुड़े कुछ आवंचित संदेशों को कुछ राजनेतिक दलों या राजनेतिक नेताओं जो की सोशल मीडिया में प्रसारित कर रहे हैं और इस्तानिय अबादी को भ्रमित कर रहे हैं कि उजागन करना चाहते हैं IMA समू एक सक्त मानक संद्शालन प्रक्रिया का पालन करता है और इसने कभी भी किसी संद्धन कंपनी ट्रस्ट या व्यक्ति के साथ भागीदारी नहीं की है तो दोस्तों आपने देखा कि किस तरह और किन-किन लोगों के बयान सामने आ रहे हैं जिनको सुन करके रुकाब सी रही हैं कि किस तरह उन गरीबों ने अपना पैसा उस बैंक में ये सोच करके जमा किया था कि जब बेटी की शादी होगी या बेटे की शादी होगी तो वो उस पैसे का इस्तमाल करेंगे और लगातार आईमे के बाहर लाखों की तादाद में पैसे लेने के लिए भीड लगी हुई है और आठ हजार से ज़्यादा शिकायत मनसूर खान के गिलाव दर्ज करा दी गई हैं जिससे लगातार लोग मनसूर खान के गायब होने की वजाओं को तलाशने में वहां की पुलिस चुटी हुई है और हमारी भी इस खबर पर बारिकी से लगातार नजर बनी रहेगी